Hi everyone, welcome back to my channel. My name is Anil और Laravel project की इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं कि यूज़र के registration कैसे करवा सकते हैं हम, राइट। सो वैसे ये वीडियो काफ़ी पहले बना देनी चाहिए थी, बट मैंने इसलिए नहीं बनाया because मुझे लगा कि पहले ई कॉमर्स साइट के और फीचर्स बहुत ज़रूरी होते हैं, तो ये इसलिए वीडियो लास्ट में बना रहा हूँ। सो, इस वीडियो में करने क्या क्या वाले हैं, सबसे पहले हम एक User Registration के फॉर्म के लिए राउट बनाएंगे, बाद में एक Html form बनाएंगे और उस फॉर्म के अंदर बेसिकली हम यूज़र की इन्फॉर्मेशन फिल करेंगे। तीन इन्फॉर्मेशन हमें एटलीस्ट फिल करनी ही ज़रूरी है, नेम, ईमेल और पासवर्ड। बाकी कोई ज़रूरत हमें किसी चीज़ की है नहीं। और then हम पासवर्ड को इनक्रिप्टेड करेंगे और कोड लिखेंगे फॉर्म को, फॉर्म के डाटा को यूज़र Table में सेव करने के लिए। और जब पूरा Registration हो जाएगा तो उस यूज़र से हम लॉगिन करके देखेंगे और बेसिकली जो हमारा कोड है उसको गिटहब के ऊपर पुश कर देंगे, राइट। सो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले मैं मेरा प्रोजेक्ट ओपन करता हूँ बेसिकली, राइट। और इसके अंदर जाता हूँ मैं web dot P H P के ऊपर, राइट। और एक यहाँ पे राउट बनाऊंगा और ये राउट बेसिकली होगा रजिस्टर को ओपन करने के लिए, राइट। यहाँ पे लॉगिन वाला राउट है, यहीं पे बना देता हूँ। सो यहाँ पे लिखूंगा मैं रजिस्टर और उसका जो फॉर्म का नाम होगा, बेसिकली जो मेरे व्यू का नाम होगा वो भी मैं रजिस्टर ही रखूँगा। सो अब एक रजिस्टर व्यू बनाते हैं हम, ये उसके लिए मैं जाना पड़ेगा रिसोर्सेज के अंदर, व्यूज़ के अंदर, और यहाँ पे बना देता हूँ register dot blade dot P H P, right. So ये जो मोस्टली सिमिलर रहने वाला है हमारा लॉगिन फॉर्म से ही। सो मैं पूरा का पूरा लॉगिन का फॉर्म ही उठा लेता हूँ और इसके अंदर पेस्ट कर देता हूँ, राइट। इसके अंदर हमारा चेंज क्या होने वाला है, वैसे तो अगर मैं अभी Registration वाला ओपन करूँगा यहाँ पे तो कुछ आपको ज़्यादा चेंज दिखेगा नहीं, जैसे कि अभी लॉगिन हम है नहीं। ऑब्वियसली हमें यहाँ पे लॉगिन का एक लिंक भी देना है, जहाँ पे हमने लॉगिन का दिया है वहाँ पे हम रजिस्ट्रेशन, Registration का लिंक भी दे देंगे। सो, मैं बेसिकली लिखूंगा यहाँ पे Registration, राइट। और जैसे ओपन करूँगा तो यहाँ पे लॉगिन वाला फॉर्म खुल गया है, राइट। बट यहाँ पे हमें कुछ और फील्ड्स ऐड करनी पड़ेंगी। सबसे पहली चीज़ तो मुझे यहाँ पे नेम भी ऐड करना पड़ेगा, राइट। सो यहाँ पे एक फील्ड को कॉपी करूँगा और यहाँ पे मैं डाल देता हूँ नेम, और जो इसका नाम होगा वो भी मैं नेम ही रखता हूँ जहाँ के हमारा ईमेल एड्रेस था, और टाइप इसका मैं नॉर्मल टेक्स्ट रख लेता हूँ, राइट। सो अभी आप देखोगे इसके अंदर एक फील्ड और ऐड हो गई है बेसिकली, राइट। यहाँ पे नेम हमारे पास एक और फील्ड ऐड हो गई। इसका प्लेस होल्डर भी चेंज करना रहता है तो मैं यहाँ पे प्लेस होल्डर भी चेंज कर देता हूँ, enter user name, right. So ये हो गया है। अब देखो जैसे ये रजिस्टर कर रहे हैं हम तो इसका बेसिकली एक्शन भी जाएगा। जैसे अभी लॉगिन के ऊपर एक्शन जा रहा है तो ये कहाँ पे जा रहा है हमारा, ये हमारा लॉगिन वाले पोस्ट के ऊपर पोस्ट हो रहा है। सिमिलरली हमें एक यहाँ पे पोस्ट रजिस्टर के लिए बनाना पड़ेगा, राइट। सो यहाँ पे बना देता हूँ रजिस्टर, राइट। और फंक्शन का नाम भी मैं उसमें रजिस्टर ही रखूँगा बेसिकली। सो फंक्शन का नाम भी हम रख देते हैं अभी के अभी। सो मैं आ जाता हूँ यूज़र कंट्रोलर के अंदर और यहीं पे ही मैं रखता हूँ बेसिकली रजिस्टर फंक्शन का नाम, ठीक है। रखता हूँ फंक्शन रजिस्टर और यहाँ पे अभी के लिए मैं यहाँ पे लिख देता हूँ हेलो, जस्ट चेक करने के लिए कि क्या सब कुछ ठीक चल रहा है या नहीं चल रहा है, Step By Step चलेंगे, राइट। और यहाँ पे भी जो एक्शन होगा वो भी रजिस्टर के अंदर चेंज हो जाएगा, राइट। सो सब कुछ ठीक है और यहाँ पे मैं लिख देता हूँ बेसिकली लॉगिन, राइट। सो अब हम क्या करते हैं बेसिकली यहाँ पे आके इसको रिफ्रेश करते हैं एक बार के लिए और यहाँ पे मैं कुछ इन्फॉर्मेशन डालता हूँ अभी के लिए कुछ भी, बिकॉज सेव तो वो होने वाली है नहीं है, राइट। तो कुछ भी इन्फॉर्मेशन डाल सकता हूँ। तो अच्छा यहाँ पे ईमेल ही चाहिए इसको, at the rate test dot com. देखिए ये हेलो राउट के ऊपर चला गया, दैट मीन्स ये सही तरीके से काम कर रहा है, राइट। सो देखो अब जैसे ही हमने यहाँ पे करवाया तो यहाँ पे लॉगिन का भी तो हमारे पास यूआरएल है, तो इसका यूआरएल भी हमारे पास होना चाहिए इस पेज का भी, राइट। सो हम यहाँ पे जाएंगे हेडर के अंदर, header dot blade dot P H P के अंदर, और यहाँ पे देखिए हमारे पास यहाँ पे एक राउट है लॉगिन का, राइट। और चाहो तो आप सिमिलर एक और राउट यहाँ पे बना सकते हो। एक और जगह जब आप राउट बनाओगे तो यहाँ पे लॉगिन लॉगिन के दो दिख गए, एक में भी रजिस्टर का रख लेते हैं, राइट। और यहाँ पे हो गया हमारे रजिस्टर का पाथ, और ये कहाँ पे जाएगा, रजिस्टर के ऊपर। अब मैं इसको यहाँ पे रजिस्टर पे क्लिक करता हूँ तो ये मुझे रजिस्टर वाले पेज के ऊपर ले गया, ये मुझे लॉगिन वाले पेज के ऊपर ले गया। मैं यहाँ पे रजिस्टर वाले पेज के ऊपर हूँ तो अब मुझे सारी की सारी इन्फॉर्मेशन सेंड करनी है, बट अब मुझे ये भी तो चेक करना पड़ेगा कि जो इन्फॉर्मेशन आ रही है वो ठीक आ रही है कि नहीं आ रही है। सबसे पहली बात, जो रिक्वेस्ट के अंदर डाटा आएगा वो मेरा रिक्वेस्ट टाइप का होगा, राइट, जो पैरामीटर में डाटा आएगा। और यहाँ पे लिखता हूँ डॉलर रिक्वेस्ट इनपुट। ये क्या करेगा, जितने भी मेरे इनपुट्स होंगे उनकी सब की वैल्यू दे देगा मुझे, राइट। सो मैं यहाँ पे बेसिकली लिखता हूँ लेट से टेस्ट यूज़र लिखता हूँ सबसे पहले, और उसका ईमेल आईडी है test at the rate test dot com और पासवर्ड है वन टू थ्री फोर फाइव। मैं सबका password one two three four five ही रखता हूँ ताकि हमें पासवर्ड भूले ना हम अगर किसी से लॉगिन कर रहा हो। तो देखो यहाँ पे सब कुछ आ गया है, टोकन बिकॉज ये हमने पहले ऐड कर रखा था लॉगिन वाले फॉर्म से ही, नेम, ईमेल एड्रेस और पासवर्ड सब कुछ सही आ रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो अब हमें इसमें डाटा को सेव करवाना है यूज़र वाले टेबल के अंदर, राइट। सो अब मैं यहाँ पे क्या करता हूँ बेसिकली डॉलर User equal to new user और ये यूज़र क्या है? ये है हमारा बेसिकली मॉडल जो हमने यहाँ पे ऊपर इंपोर्ट करवा रखा है, कहाँ से? मॉडल्स के अंदर से, राइट। यहाँ पे आप चेक कर सकते हो, ये रहा हमारा यूज़र। सो यहाँ पे करवा लिया है और यहाँ पे हम क्या करेंगे, डॉलर यूज़र, इसका नेम आएगा, राइट। और ये नेम कहाँ से आएगा? डॉलर रिक्वेस्ट नेम से, राइट। तीन चीज़ें और आने वाली हैं इसके अंदर। एक आने वाला है ईमेल, ईमेल भी हमारा बेसिकली ईमेल से आ जाएगा, राइट। और फिर आएगा पासवर्ड। देखो जैसे ही पासवर्ड आएगा, हम पासवर्ड को डायरेक्टली एंटर नहीं कर, करवा सकते, उसके लिए हमें उसको डिकोड करना पड़ेगा पहले, राइट। सो मैं यहाँ पे बेसिकली लिखता हूँ हैश। हैश हमारी ऊपर एक लाइब्रेरी है बेसिकली, आप इसको चाहो तो आप इसको क्लास भी कह सकते हो। सो और इसी को यूज़ करेंगे हम क्लास हैश मेक। अगर आपको ये ध्यान नहीं है तो मैं यूज़र की सीडिंग लेता हूँ, आपको यहाँ से समझ में आएगा। देखो हमने यहाँ पे भी मेक का मेक का यूज़ करा था, मेक का, राइट। सो इसी तरीके हम यहाँ पे भी मेक का ही यूज़ करेंगे और यहाँ पे हमारे इसके अंदर पासवर्ड आ जाएगा। और जैसे ही सब कुछ हो जाएगा तो क्या करेगा, डॉलर यूज़र सेव, यहाँ पे यूज़र सेव हो जाएगा। जैसे ही यूज़र सेव हो जाएगा तो वो करेगा क्या, उसको हम रीडायरेक्ट करवा देते हैं लॉगिन वाले पेज के ऊपर, राइट। चाहो तो आप सेशन भी स्टोर करवा सकते हो, जैसे आपने सेशन यहाँ पे रखा है ना, जैसे इस सेशन को पुट करो और यहाँ पे इसको लेके चले जाओ। बट पहले लॉगिन वाले फॉर्म के ऊपर ये अलग अलग साइट का अलग अलग रूल होता है। कुछ साइट्स क्या करती हैं कि डायरेक्टली सेशन के अंदर पुट करवा के जैसे वो यूज़र लॉगिन होता है और उसको लॉगिन करवा देती हैं। कुछ होती हैं कि पहले लॉगिन वाले पेज के ऊपर लेके जाती है, बाद में उसको लॉगिन करने को बोलते हैं। हमें बाद में लॉगिन भी करवाना है तो हम पहले लॉगिन वाले यूज़र के ऊपर लेके जाएंगे और बाद में हम इसको लॉगिन करवा देंगे, राइट। और यहाँ पे मैं लेके जाता हूँ इसको लॉगिन वाले पेज के ऊपर। सो आई थिंक सब कुछ रेडी है, कुछ भी इसमें मिस नहीं है। सो, अभी के लिए मैं क्या करता हूँ, वापस से आता हूँ रजिस्टर वाले पेज के ऊपर और मैं मेरे डेटाबेस में चेक करता हूँ कि कितनी आईडी है मेरे पास, राइट। यहाँ पे इंग्लिश वाला डेटाबेस है, मुझे इंग्लिश वाला नहीं, मुझे हिंदी वाला चाहिए। सो, मैं यहाँ पे यूज़र में आऊँगा इसके अंदर कि मेरे पास यहाँ पे कितने यूज़र हैं। मेरे पास यहाँ दो यूज़र हैं, अनिल और सैम, राइट। सो लेट से मैं यहाँ पे थर्ड user बनाता हूँ ब्रूस। सो यहाँ पे यूज़र का नाम रखूँगा मैं ब्रूस और uh, यहाँ पे email address let say Bruce at the rate test dot com और password one two three four five. Save करता हूँ। ऑल राइट, सो जैसे मैं सेव करा मैंने, ये आई थिंक लॉगिन के ऊपर नहीं गया और let me check what's the wrong with it. ये एक्चुअली प्रॉब्लम क्या है कि इसको मुझे रिटर्न करवाना था यहाँ पे और मैं रिटर्न करवाना इसको भूल गया हूँ, इसीलिए ये नहीं गया, राइट। सो अगर मैं अभी दोबारा से करवाऊंगा तो सेम एंट्री दो बार हो जाएगी, which is not good. So यहाँ पे देखिए ब्रूस चला गया। अब मैं एक और नया यूज़र आके उसकी एंट्री करवाऊंगा और वो तरीके से जाएगा अभी, राइट। मैं यहाँ पे करता हूँ पीटर और यहाँ पे लिखता हूँ Peter at the rate test dot com और यहाँ पे one two three four five login करवाता हूँ। लॉगिन करवाने के बाद ये लॉगिन वाले पेज के ऊपर चला गया और मैं यहाँ पे आता हूँ Peter at the rate test. आप देख चाहो, देखना चाहो तो पीटर की यहाँ पे एंट्री हो चुकी होगी। देखिए यहाँ पे पीटर की भी एंट्री हो गई है, Peter the rate test one two three four five, और मैं सबमिट करता हूँ। ये परफेक्टली लॉगिन हो गया है। और अब अगर मैं इसके अंदर जाके कुछ प्रोडक्ट वगैरह ऐड करने हैं तो यहाँ पे कार्ट में ऐड भी हो रहे हैं, राइट। अब थोड़ा और इसको एक्सप्लोर करते हैं। देखो पीटर की आईडी थी फोर, अब मैं यहाँ पे कार्ट में जाता हूँ, क्या कार्ट की फोर आईडी के साथ कोई प्रोडक्ट सेव है? ये देखिए प्रोडक्ट भी सेव हो गया परफेक्टली, राइट। सो पूरा फ्लो आप टेस्ट कर सकते हो, कोई प्रॉब्लम है नहीं इसके अंदर। अब इसको चाहो तो बाय नाउ कर लो और यहाँ पे कुछ एड्रेस डाल दो, लेट से यू एस ए और समथिंग कुछ भी डाल देते हैं अभी के लिए, राइट। और ऑर्डर नाउ करता हूँ। अब मैं इसके ऑर्डर्स में जाता हूँ यहाँ पे और उसका एक ऑर्डर हो भी चुका है, राइट। सो ये इसका स्टेटस है। जो हमारा कंप्लीट फ्लो टेस्ट कर लिया हमने हमारी साइट का एक न्यू user के साथ में। कुछ कंफ्यूजन है तो मुझे पूछ सकते हो। चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। हर सैटरडे शाम को आठ बजे मैं लाइव आता हूँ। सो वहाँ पे मुझे यूट्यूब के यूट्यूब के ऊपर आता हूँ बेसिकली। सो मुझे वहाँ पे आप ज्वाइन कर सकते हो, कुछ क्वेरीज वगैरह हैं तो। और इंस्टाग्राम के ऊपर ये मेरी आईडी है, यहाँ पे मुझे ज्वाइन कर सकते हो, राइट। और अभी मैं एक रिएक्ट की सीरीज़ लेके आने वाला हूँ, बिल्कुल फ्रेश, वो जॉब ओरिएंटेड ट्रेनिंग है पूरी की पूरी, यूट्यूब पे ही मिलेगी आपको। उसके अंदर हर एक वीडियो के हिसाब से क्वेश्चंस कैसे बनेंगे, कैसे कैसे पढ़ना है, प्रोजेक्ट, एपीआई इंटीग्रेशन, सब कुछ डिटेल में डिस्कस करने वाले हैं, राइट। सो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना और बाय बाय, टेक केयर।